हाई गाईज, हाव यू अल, आई होप आप सब अच्छे होंगे, अगर आप नमबर 24 में या फिर मई 25 में अपना अटेम्ट प्लान कर रहे हैं और अपर अपका अभी तक नहीं हुआ है, चाहे आप फ्रेशर हैं या फिर आप रिपीटर हैं, पहले आप अगर अपर अपर टाइम है, तो भी ये पर्टिक्लर बैच आपके लिए है, जिसका नाम है exam-oriented batch, सर ये exam-oriented batch, regular batch से कितना अलग होता है, तेगे regular batch में, अगर मैं, सपोज 100% questions की practice करवा रहा हूं, तो exam-oriented batch में, मैं 75% questions की practice करवाता हूं, पहली बात ये, regular batch में, अगर मैं किसी concept को, चार बार revise कर रहा हूं, तो मैं exam-oriented batch में, उसी concept को, दो बार repeat करूँगा, बट, अलग से, मैं topic complete करने के बाद, उसका जब cumulative revision दूँगा, तो वो cumulative revision भी आपको आपके app पर provide कर दूगा, ये मैं exam-oriented में करूँगा, तो बस exam-oriented में, इतना ही difference होता है, और कुछ नहीं है, मतलब ये batch, पूरी तरीके से आप ले सकते हो, अगर आपके पास limited time है, और आप कम समय में, पूरा course revise करना चाहते हो, आईए मैं आपको बताता हूं, कि मेरे इस particular course में, क्या-क्या चीज़े आपको available करवाई जाएंगी, covering 100% slivers, इसमें कुछ भी नहीं चोड़ा जाएगा, मतलब कुछ भी नहीं approximately, अब जब मैं आपको यह बोल रहा हूं, 170 hours, तो इसमें थोड़ा सा प्लस माइनस हो सकता है, मतलब 5-10 गंटे प्लस माइनस हो सकता है, because यह batch अभी currently चल रहा है, जिसमें मैंने लगबग 10-12 topic complete करवा दिये है, इसके अलावा, इसमें आपको दो views मिलेंगे, मतलब अगर किस अब के दो रहेंगे, अब आते हैं, most importantly, कि अगर किताब, अगर books, अगर notes बहुत ही अच्छे हों, crisp हों, तो पढ़ाई भी उतनी अच्छी होती है, इस बार मैंने किताब में बहुत सारे changes किये है, when it comes to concept book, concept book को मैंने बहुत अच्छे से crisp बनाया है, और इस बार जो मैंने concept book में changes किये है, changes करने के बाद, concept book को मैंने सिर्फ और सिर्फ 400 pages के अंदर cover up किया है, सारे topics, सारे के सारे 37 topics को मैंने cover किया है, 400 pages के अंदर, मैं आपको सारी books दिखाऊंगा, FR example book, इस बार मैं एक additional किताब दे रहा हूँ, FR example book, कई बार ऐसा होगा, कि classes के दौरान, मुझे आपको कुछ examples refer करवाने होगे, directly question पे जम करने से पहले, कई बार ऐसा होता है, कि मुझे आपको कुछ examples लिखवाने पड़ेंगे, मैं उन examples के basis पर आपको concept समझाऊंगा, मैं examples को लिखवाने का time save करना चाहता हूँ, ताकि सही समय पर हमारा lectures complete हो, इसलिए वो examples, लिखे हुए examples, मैं आपको सास में provide करूँगा, उसके separate किताब आएगी, बहुत ही पतली होगी, ना के बराबर, qr code question bank आपको दिया जाएगा, दो volume में, concept book भी आपको दो volume में होगा, multi-color होगा, qr question bank जिसमें सारा का सारा compilation है, ICAI का complete study material जो की updated अभी तक था, उसकी अलावा past exam papers के questions, MTPs और RTPs, स आरा का सारा complete, लगबग लगबग उसमें 1250, 1250 plus questions इसमें शामिल होगे, लगबग लगबग 1250 plus questions उसमें आपको मिलेंगे, including solutions, ICI के suggested solutions के हिसाब से, फिर आपको provide करा जाएगा, आपको chart book मिलेगा, chart book आपको revision के time पर काम आएगा, self revision में, आपको case study booklet भी दूँगा, जो कि 25-30 case studies मैं खुद discuss भी करूँगा, classes के अलावा, YouTube पे उनके lectures भी टा दूँगा, वो आप देख सकते हो, और इसके अलावा handwritten class notes, जो भी मैं class में आपको करवाऊँगा, वो सब कुछ प्रवाइड करूँगा, अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि basically किताब कैसी दिखती है, यह है जैसे concept book, concept book आपकी यह है, जैसे यह multi color रहेगी, यह current batch का ही पूरा note से मैंने करवाया, concept book में सबसे अच्छी बात जो मैंने इस बार add की है, वो यह की है, कि question को solve करने का complete format, हर इंडेस के अंदर, जहां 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 practical question solve होता है, हर एक practical question को solve करने के जो format होने चाहिए, वो मैंने सब डाले है, यह सबसे बड़ा basic important advantage है, इस concept book का, दूसरी चीज़ important बात यह है, कि जहां जहां उन concepts को समझाने के लिए, formats को समझाने के लिए, मुझे examples की तरह पड़ेगी, मैंने या तो वो examples यही पर लिख दिया है, या तो मैंने उनके लिए अलग से जो मैं आप आपको example book कुछ ऐसी दिखेगी, अलग से आपको example book मिलेगी, जिसे यह example हो गया, उसका solution हो गया, फिर उसका solution हो गया, इस तरही के से आपको example book दिखेगी, तो यह है आपकी concept book, मैं आपको concept book को एक और chapter दिखा देता हूँ, जैसे India S21, concept book में यह मान लिजे कि मैंने इस बार concept book को बहुती crisp form में बना के दिया है, without compromising any content of the book, हर जगा आपको table form में या फिर formatting ऐसी दिखेगी, जिसमें आपको बहुती easy language में समझ में आ जाए, और जगा जगा पर आपको दिखेगा, refer practical example 5, या refer question number 10, जिससे आपको एक reference भी रहे कि हाँ, इस concept को मैं कहां से refer कर सकता हूँ, यह बहुत बड़ा advantage मिलेगा, जहां जहां accounting treatment है, वहां वहां आपको journal entry की हुई मिलेगी, ताकि आपको पहले से ही सब चीजें बनी बनाई रहें, और exam time में आपको कुछ और refer करने की ज़रुत न पड़ो, मैं आपको बता रहा हूँ, challenge से बोल रहा हूँ कि exam में भी आपको यह किताब काम आएगी, साथ ही साथ यह किताब आपको paper number 6, IBS के time पे भी बहुत काम आएगी, वैसे ही, पूरा steps, क्या क्या कैसे कैसे, step wise आपको solve करना है, सब कुछ आपको बताया जाएगा, इस concept book में सारी चीजे बताया जाएगी, with the examples also, और जहां जहां format की जरुरत है, व कुछ time के लिए सिर्फ, तो यह हो गई आपकी concept book, concept book के अलावा, आपको मिलेगी example book में आपको दिखा चुका हूँ, question bank, qr question bank, qr question bank, qr question bank क्या है, qr question bank मतलब basically it is a question bank, जिसमें ICI study material, rtp, mtp, past exam papers, सारे questions होगे, हर chapter में, आपको बले सी बताया जाएगा कि कितने questions cover है, इस question bank क कि majorly दो important खासियत है, पहला सारे के सारे chapters में, जितने भी type of questions हैं, उनको अलग अलग रखा गया है, classify किया गया है, ठीके ना, अलग अलग category wise रखा गया है, ताकि exam time में, आप वो category search करके, उसको धंग से revise कर सके, और यह आपको IBS के time पर भी बहुत help करेगा, जब आप यह कित QR का मतलब यह हुआ, QR का मतलब basically यह हुआ, कि यहां पर अगर मानलो यह question में, आपको कोई doubt है, तो आप इसको scan कर सकते हो, किसी भी scanner के application से, और यह scan जब आप करोगे, तो आपको इस particular question का video solution मिल जाएगा, आपको ऐसा बहुत सारे questions के बगल में देखेगा, जो questions अच्छे questions है important questions है, ताकि exam में आपका doubt पूशने में time waste ना हो, so यह होगी आपकी question bank, ठीक है, इसके भी दो volume रहेंगे, chart book आपको मिलेगी, chart book में आपको दिखा देता हूँ, किस type से रहेगी, this is the kind of chart book, chart book इस तरीके से लहेगी, यह मेरा already used chart book है, मैं इसी में से revise भी करवाँगा, बीच ब revision के लिए आपको बहुत काम आएगी, उसके अलावा, आपको case study book में आपको provide करूँगा, और hand written notes, hand written notes, कुछ ऐसे आपको दिखेगे, hand written notes आपको, hand written notes आपको यह दिखेगे, अब मैं आपको बता दूँ, हमारी class के अंदर, क्योंकि classes अभी चल रही है, ongoing है, मैंने एक नया concept मैं बच्चों से summary बनवा रहा हूँ, जब आप यह class लोगे, तो आपको realize होगा, कि मैं आपको कह रहा हूँ, बार बार कह रहा हूँ, summary बनाओ, summary बनाओ, और बीच-बीच में, मैं भी आपको summary बनवाता जाऊंगा, क्या होता है, जब हम खुद की language में, और खुद की writing में summary बनाते हैं, तो उसकी बात ही अलग होती है, तो हर topic के अंदर में कोशिश कर रहा हूँ, कि आपसे summary बनवा रहा हूँ, classes में, और कह रहा हूँ, कि यह point आप summary में डाल देना, इससे हो क्या रहा है, कि बच्चों की writing practice भी हो रही है, और लिखने से उनके concept भी strong हो रहे हैं, और exam oriented batch भले है, बट यहां पर मेरा काम यह है, कि मैं आपको सिर्फ concept नहीं करवा हूँ, मैं आपको बहुत सारी practice करवा हूँ, ताकि practice से भी आपके concept strong हो, regular batch में जहां मैं 100% मान लिज़े questions करवाता हूँ, वहां मैं आपको exam oriented में कम से कम 70 से 75% questions की practice करवाँगा, ताकि आपका class मे करने की ज़रत नहीं, homework वाले questions में भी मैं आपके साथ रहूँगा, qr video solutions के form में, तो एक तरीके से, मैं किसी भी तरीके से आपके साथ ही रहूँगा, ठीक है, multiple revisions जैसा मैं आपको बोला, मैं multiple revisions classes के दौरान करवाता रहूँगा, और एक एक chapter complete होने के बाद, मैं पूरा उस के बारे में भी भालूब पड़ेगा, इस particular batch का एक telegram group है, separate telegram group रहेगा, जो बच्चे batch को join करेगे, उनको telegram group में add किया जाएगा, उस telegram group में बच्चे अपना study doubts मुझसे directly पूछ सकते हो, और बाकी बच्चों से भी communicate कर सकते हैं doubts के लिए बारे में, और साथ ही साथ मैं या फिर जो कम समय में पूरा का पूरा content बहुत अच्छे से cover करना चाते हैं, ठीक है, so ये batch में अगर आपको कोई और doubt हो, तो वही जो मैंने जो आपको number दिया, आप उस पे whatsapp करके मुझसे पूछ सकते हैं, November 24 या फिर माई 25 के लिए आप इसको definitely ले सकते हो, मेरी guarantee है, आप आपको exemption दिलवा के रहूंगा, ठीक है, चलिए, all the very best और मिलते हैं, batch